नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, कल सचिन वाजे केस में कोर्ट में सुनवाई हुई है, जिसमें NIA Ne Court में बेहद ही चौंकाने वाले खुलासे किए हैं। एनआईए के मुताबिक गिरफ्तार सचिन वाजे के घर से उन्हें जांच में बासठ जिंदा कारतूस मिले हैं। आखिर इतने सारे जिंदा कारतूसों को वाजे ने घर में क्यों रखा हुआ था और इसके पीछे की असल वजह क्या थी? सचिन वाजे एनआईए को सवालों का जवाब नहीं दे रहा है, इसलिए एनआईए ने सचिन की कस्टडी को बढ़ाने की भी मांग की है। एनआईए ने कोर्ट को बताया कि सचिन को पुलिस अधिकारी होने की वजह से 30 कारतूस सरकारी कोटे से भी दिए जाते हैं, जिसमें से 25 बुलेट गायब हैं और 5 बुलेट ही घर पर मिली हैं। बाकी की 25 बुलेट सचिन वाजे ने कहां पर खर्च की हैं, इसका जवाब भी सचिन वाजे नहीं दे पाया है। एनआईए ने बताया कि आने वाले दिनों में सचिन वाजे और एटीएस द्वारा गिरफ्तार दोनों आरोपियों का आमना सामना कराया जाएगा ताकि सच और झूठ का पता लगाया जा सके। NIA Ne Court में यह भी कहा है कि सचिन वाजे पूछताछ में बिल्कुल भी सहयोग नहीं कर रहा है, वो उल्टे सीधे जवाब दे रहा है और एनआईए की टीम को या अधिकारियों को गुमराह करने की कोशिश करता है, जिसकी वजह से केस में अभी भी काफ़ी ज़्यादा चीज़ें हैं जिनका पता लगाया जाना बाकी है। एनआईए चाहती है कि सचिन वाजे की हिरासत को तीन अप्रैल से ज़्यादा और भी आगे बढ़ाया जाए। दोस्तों, इस केस में सचिन वाजे भले ही पूछताछ में सहयोग नहीं कर रहा हो, लेकिन उसके खिलाफ एनआईए के पास काफ़ी ज़्यादा सबूत इकट्ठे हो चुके हैं, जिससे उसके लंबे समय के लिए जेल जाना तय है। एनआईए ये भी पता करने में जुटी हुई है कि सचिन के घर हथियारों का जखीरा क्यों रखा गया था, इतने ज़्यादा जिंदा कारतूस उसके पास कहाँ से आए और उनको कहाँ पर यूज किया जाना था। ये सारी बातें हैं जो अभी भी पता लगानी बाकी हैं।